मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और फनी ट्रिक लेकर आया हूँ जो कि इवोल्यूशन ऑफ मैन के लिए है। तो video स्टार्ट करने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि video को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, तभी आप लोगों को ये video जो है वो बेनिफिशियल लगेगा। और हाँ, अब तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप Subscribe कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने अक्सर ये नोटिस किया है कि 90% से ज़्यादा लोग हैं जो कि video देखते तो हैं लेकिन Subscribe नहीं करते हैं, तो प्लीज़ Subscribe कीजिएगा। तो चलिए video में आगे बढ़ते हैं। ड्रायोपिथिकस, रामापिथिकस, ये जितने भी इवोल्यूशन में मैन की जो सीरीज़ आई हैं उनमें जो ट्रिक है वो बड़ा ही फ़नी ट्रिक है और आप कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कि डॉक्टर राम और हनुमान जापान गए, ठीक है, लेकिन वो कैसे गए हैं तो कार से गए हैं, ठीक है। तो यही जो है वो ट्रिक है आपका कि डॉक्टर राम और हनुमान जापान गए हैं कार से। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है ये समझिए। तो राम का मतलब हो गया रामापिथिकस, और का मतलब हो गया ऑस्ट्रेलोपिथिकस, हनुमान का मतलब हो गया होमो हैबिलिस, जापान का मतलब हो गया जावा मैन, जापान के जा से हो गया जावा मैन, पा से हो गया पिकिंग मैन, और आगे देखें अगर तो यहाँ पे न से हो गया निएंडरथल मैन, कार से हो गया क्रोमैग्नन और से से हो गया होमो सेपियंस। और ये गए जो है सेंटेंस को पूरा करने के लिए था। तो यही है सेंटेंस। आप एक सेंटेंस से सारे जो सीरीज़ हैं वो आप याद कर सकते हैं। अक्सर ये पूछ देता है कि ये कौन-कौन से हैं जो कि स्टार्टिंग से इवोल्व, इवॉल्व हुए हैं ह्यूमन में। तो यहाँ कुछ कैरेक्टर्स हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछता है, आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अब इसको देखते हैं हम लोग। तो ड्रायोपिथिकस जो है ये एप लाइक होता है, लंगूर की तरह होता है, काफ़ी छोटा हाइट का होता है, अप्रॉक्सीमेटली 3 से 4 फीट तक का उसका फॉसिल मिला था। तो रामापिथिकस जो है वो सीड और नट खाता था कम्प्लीटली। वो कैसा था तो वेजिटेरियन, ठीक है, तो वो कम्प्लीटली जो वेजिटेरियन था। और साथ ही साथ ये भी आप लोगों को याद रखना है कि वो केव ड्वेलर था, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलोपिथिकस। ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है इसमें सबसे पहला जो खोज हुआ था, डिस्कवरी हुई थी कंकाल की, वो लूसी नाम की एक फीमेल थी, उसका कंकाल मिला था। और ऑस्ट्रेलोपिथिकस को अक्सर हम लोग बोलते हैं first fully erect human. Next है होमो हैबिलिस। होमो हैबिलिस का देखा जाए अगर तो होमो हैबिलिस जो है वो एक हैंडीमैन था, मतलब वो खुद से टूल वगैरह बना सकता था शिकार करने के लिए। तो आपको ये याद रखना है, एग्जाम में कई बार पूछता भी है कि टूल मेकिंग सबसे पहले किस ह्यूमन डिसेंडेंट ने किया था, तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है जावा मैन। अब ये जावा मैन जो है ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इसी के काल में आग की, आग का जो है वो आविष्कार हुआ था, तो आपको ये याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट है निएंडरथल मैन। निएंडरथल मैन जो है इसको अवॉइड कीजिएगा। निएंडरथल मैन जो है ये 1300 से 1600 क्रैनियल कैपेसिटी वाला ह्यूमन था और ये बेसिकली केव ड्वेलर था और अपने जो, जो भी लोग मरते थे इसके, उसको सबसे पहली बार यही कब्र बनाकर उसमें गाड़ता था, सबसे पहली बार बरीड किया था, इसलिए आपको ये याद रखना है।
नेक्स्ट है कार। कार का मतलब क्रोमैग्नन। पक्का ये पूछता ही पूछता है एग्जाम में कि इसका क्रैनियल कैपेसिटी कितना होता है, तो आपको याद रखना है कि 1650 सीसी इसका क्रैनियल कैपेसिटी होता है। और सबसे पहले बार जो पेंटिंग है दीवारों पे या फिर गुफाओं के अंदर जो पेंटिंग हुई थी, सबसे पहली बार क्रो मैग्नन से ही स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट है से। से का मतलब हो गया होमो सेपियंस सेपियंस, और इसको हम लोग बोलते हैं मॉडर्न मैन। और ये जो मॉडर्न मैन है इसका क्रेनियल कैपेसिटी है 1450 सीसी। तो ये थे ह्यूमन की इवोल्यूशन के क्रम में कुछ ह्यूमन के, अ, डिसेंडेंट। तो आई होप कि ये video आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है ये video तो आप इसे Subscribe कीजिए चैनल को, और ऐसे ही video देखने के लिए आप बने रहिए मेरे चैनल पे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।